इसी के साथ आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश की राजनितिक खबरों में चली डालते हैं नजर योगी राजपर मजदूरों के नाम पर जो राजनिति उत्तर प्रदेश में चल रही है वो चरन सीमा पर है और आपको बता दें के सब कुछ हो रहा है लेकिन परेशान आखिर मजदूर ही हैं लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूरों की बसों से वावसी पर हो रही राजनिति पर अब सपा सुप्रीमो माया वती ने कॉंग्रेस बीजेपी पर निशाना साधा है उन्होंने कहा है कि बीएसपी अपने सामर्थ के हिसाब से बिना प्रचार के मजदूरों की मदद कर रही है उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि मदद के नाम पर बीएसपी कॉंग्रेस बीजे में बसे भेजे और ये भी कहा है कि जितनी जल्दी हो सके मजदूरों की मदद की जाए राजनीती को भूला जाए